है लो को वह ओ पुट ऐत्थ चप्पर के वह था है इसे लिए तो मैं संग्सेल चैपिटर श्तर्ट या थैसे समझ कर सब्सक्राइब मैं सेथरे स्थे तुट किया होता है सबस्क्राइब जो वेल डिफाइंड अब्जेक्ट अंदर बताएं जैसे इसको करते हैं से करली और वन है थ्री है फाइव है ठीक है सेवन ऐसे यह एक तरह का से के अंदर नंबर्स आएंगे एक से इसा विसकता है इसके अंदर है साइनेक्स है ठीक है फिर उसके अंदर आपका वन अपन एक्स प्लस बन है ऐसा इसा नहीं होना कि इलड्डू वार्थी बड़ा यह सब सेट में नहीं है इसको करते है यह सो करते है इसको वह में जो करके इसको बोलते है रोस्टर फों रोस्टर में सो्ट रिकाइँ गया आपने कि अपने आप एशांप्ल सामच आए इसमें अब आते हैं सेट को रिप्रेजेंट करने का दूसरा फॉर्म इसको बोलते हैं सेट विल्डर फॉर्म अब जो एक्जामिनर होता है चाना तर वो सेट विल्डर फॉर्म में ही सवाल देता है और इसमपल आपको लिखना है एक सेट में आपको एक नेशनल नंबर लिखने क्या आप इतने एक खाली है दुनिया में कि आप पूरा लिखने बैठेंगे आपको दुनियों को बताना है कि लिखिए लिखा हुआ है वो एन नेशनल नंबर से नेशनल नंबर से आप कैसे लिखेंगे इसको आप एप लिखेंगे इसको एक्स इसको बोलते हैं कॉलों कॉलों के पहले जो लिखा है एक्स उसमें वेरीवल आप जो चॉइस करना है वाई जड़ एक्स का मतलब बताना है एक्स का मतलब यह है एक्स बिलाउंस टू नेशनल नंबर अबढ़ने इससे गेंगें इस टूंबल मिए रखा है एक्स हाँ रखंपल कैसा होना चाहिए नेचरल नंबर few जैसे एक जांपल दिखाता हूं जैसे माल दीजी एक सैड है एक्स और एक्स की वैल्वी जो है वो इंटिजर होनी चाहिए और जो एक्स डिवन है वो दे रखा है बन से लेकर 5 इसका मतलब आंसर के आएगा सर्वन आएगा त्री आएगा इसके रावाण नहीं पाइस आगे आपको चलिए वो पर यह तो सेट बिल्डर फों यह होता है ठीकिंगा आप आते हैं अगले वारे टॉपिक पर के बाद हम पढ़ते हैं काटेशन काटेशन प्रॉडक्ट और भी जैसे एक क्रोस पी करना है अभी यह उस्पर के लिखा हुआ है एंप डूर्टीप्लाय करना हो कैसे मल्टिप्लाइ करें इसके माल लीजे एक सेट ए में element है 123 ठीक है और आपको मल्टिप्लाइ करना है 456 है ठीक है तो आप क्या करेंगे इसको कैसे मल्टिप्लाइ करते हैं उद्यास नहींगे इसी प्रकाल से 3,4 3,5 and 3,6 इन ही प्रकारों से मल्टिप्लिकेशन हो सकता है दो स्टेटिक है अच्छा तीक है तू माल लीजिए अगर मैं आपको reverse सवाव दो कि भाई देखिए 4,5 है एक एक सेट है जो 4,5 है 6,7 है और 8,9 है तो बताईए ये किन दो सेट का मल्टिप्लाइ लिखा होगा तो बी क्रॉस सी रहा होगा और बी जो होगा तो 4,6 और 8 होगा तो 4,6 और 8 होगा ठीक है और जो सी है वो होगा 5,7 और 9 तो पूर पाइब टीक है और पाइब और 7 बदब केना इसने में और 4,5,4,7,4,9,6,5,6,7,6,9,8,5,8,7,8,9 उस बी क्रॉस सी का ये सब्सेट है अचा अब सब्सेट क्या होता है सर तो सब्सेट होता है वो सेट वो सेट ज़सेट ज़से वो इस सब्सेट ऑफ ए कितना होगा जिसके इलिमेंट इसी मेंसे ओने चाहिए न इस से कम न इससे जाना इसके बाहार नहीं हो ज़ाए सब्सेट अगल इतना चाहो एक सब्सेट इस ही सेट का होगा gan ऐसे मेंसी तो हमेशा किसमें से मयं से उठाते हैं सैट में एक है तो चैना इसे की बीक्रोसी तो आपको 4,5 फिर 4,7 फिर 4,9 फिर 6,5 फिर 6,7 फिर 6,9 फिर 8,5 फिर 8,7 फिर 8,9 तो बीक्रोसी तो बीक्रोसी तो बीक्रोसी तो अगर मैं तो और ध्यान दू तो बीक्रोसीब फ्रेंट पे आएं तो इसको आगे लिखा है और C के element तीठे आ रहे हैं इसको तीठे लिखा हुआ है माल लीजिए जैसा मैंने A-Cross पी सिखाया है मैंने आपके अगर मैं बूलू कि B-Cross से बताओ क्या होता है तो अब 4 multiply होगा 1 से 4,1 4 multiply होगा 2 से 4 की बारी 4 multiply होगा 3 से काम होगया फूरका अब इसी प्रकार से 5,2 5,1 5,3 नेक्स्ट विल बी 6,1 6,2 ए 6,3 अचा अगर मान दीजिए एक सेट में 1,2,3 है और एक सेट में है 1,2,7 तो क्या इन दोनों सेट को बराबर equal हो सकते हैं क्या नहीं सेट इक्वल सेट कभी होता है जब उसके हर एक elements equal हों देखिए मेरे class में मैं जाते चीज़ें लिखवाता नहीं आप pause करके अपने word में लिख दीजिए और जितनी मेरी बातें बोलूंगा मैं वो सब के सब work important होगी सवाल के हिसाम से आपस कान खोल कर दिमाग को पर सुनते रहेगा और बात मैं जुहारब पिट करना हूँ दो सेट जो है इक्वल कब होगा जब उनके हर एक element इक्वल होगी तो क्या बी cross A और A cross B अच्छा इसरी बात और एक और बात 1,2 और 2,1 क्या इक्वल है बिलकुल नहीं यह दूनों और दूनोंगी जगा पड़ा इसन दूनों पाइंट डिफ्रेंट जगा पर पहुंगे यहां पड़ा आए1 इसन प्लेंग्राइए पर्स ए आप अगर माल लिजी ए तो आपको सहों गया है कि फोर फाइएस फ्रेंट प्रंट पयारें कि किसके alement है वह हूं और जो जो कीछे आ रहे है जो कीछ है और छोный जो प्रेंट में हो किसके आट होगे तिसका फॉंक्षन पर मेरी बातों समस्ते रहेगा क्या तुबसेट किसको बोलते हैं जो इसके अल्मेंट सेट में से आने चाहिए उसके बाहर मेरी आने चाहिए दूसरा इक्वल सेट का पूलते हैं जो भर एक एलिमेंट इस एलिमेंट मस्ट बीक्वल टीसवी बाद बी क्रॉस सी और सी क्रॉस बी क्रॉस या एक नौस बी कभी बराबट नहीं पूलेगी चलिए आज बढ़ते हैं अब आते हैं नेक्स्ट बात उपर जैसे की एक लॉस भी में अगर आप ध्यान दें तो आशा पूश्टा एक्जाम लगती बताओ एक लॉस में नंबर ओफ एलिमेंट्स कित नंबर ओफ एलिमेंट्स आपके नों एक लॉस दू चार पाँच साथ आट नों खेना एसाट इंटू 3 अरे बनकर 3 bar bana 3 point bana 3 co laka 3 point bana 3 cross 3 9 1 so number of element number of element in a cross b will be number of element in a multiply by number of element in b number of element in a b and number of element in b cross it will be वो डिफ्रेंट नहीं होगा जैसे अब वी क्रोशे में 11 गिनों एक दूर्टी चार पाच्छे सारा नौ वही आ रहे है यह तो वही बात होगे ना पॉइंट लागा लागा लागे पर क्वाइंटिटी तो सेव ही यह ना पर तीन यहां से तीन मां से तीन मां से तीन यहां से अब आगे आते हैं अब पढ़ते हैं कि रिलेशन क्या हो तो सब्सेट ओफ एक रॉस पी इस रिलेशन में यानि कि मैं एक्जांपल दिखाता हूं जैसे यह में 1,2,3,4 है और B में है 1,4,9,16,5 यह एलिमेंट है तो A x B मैंने लिखा तो 1,1,4,1,9,1,16,1,5 इसी परकार से 2,4 मैं अच्छे तो इतना हूं सब्सक्राइस को ही मीरी एक्जांपल तो बताऊंगा तो आपको बैतर सांद आया और देमें यह एक्जांपल लेशन में 3,5 इसी प्रकार से 4,1 4,4 4,9 4,16 and 4,5 चार 5 पीश रोगों एक जोग जोगी चार पाँच चार पाँच चार पाँच चार पाट नो जाज गार बार तो इस तो पीश अलिमेंट है तो ये ट्रिक समझने आगे नम्रफ अलिमें एक बार दीन कितने होगे वीक्रोस एक स्थेमें स्थेमें होगे और कितने होगे मुल्टिप्लाइब नम्रफ अलिमेंटिन एंटो नम्रफ अलिमेंटिन बी इसे माल दीजिए एक मैं सेट लिकरा हूँए एक रिलेशन लिकरा हूँए तो X related to Y इसका मतलब यह होता है X related to Y यहमें तो अच्छे था बोलू तो एक सेट है कि ठीक है उसमें X, Y में लोग लिखे हुए और यहां पर आना चाहिए इसका मतलब क्या हूँए वह एक सेट लिकरा में पहली बात इसका मतलब क्या हूँए वह एक सेट के साथ में इसका मतलब मैंने बिल्कुस तहीं सोचा है एक मतलब क्या मतलब वह प्रेंट में की आता है बाद में भी आता है अब अब मैं इसके लूट बूंटा हूँ तो अगर आप ध्यांद दे तो ऐसा कौन सा वैल्यू जिसका य इन्पूट का स्वेर है एक स्वेर एक वन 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 का स्वेर बन होता है अगला लगत तुप आप देखो एक स्वेर में कि पीछे एक पर दीगोंब नाइड त्रीं कॉमब नाइड और देखो फोर ओमा सेट्सेंडिका पस यह आएंगे तो यह जो था यह क्या है एक कैना इसे रिलेशन है एक से भाइय ने मतलग यह एक सर्य चुभी बोड़ा इसके बरूसे कौन बैठा हुआ है वाई इस पालेशन का मतल्य है तो तो एकसि इस इन्दिपेंडेंट एक्स में आप कुछ भी इस डिपेंडेंट जो एक्स होगा उसी के हिसाब से वाई होगा आपके पास चारी को रखनेगा और जो भी आउट्टुट है वो इंपुट का पोस्टूर मच तो आप इतने प्लोग मिले चार किसमें से मिले एक्सेंड वाई का वो एक्स बी में से ही आया है जो है यह सबसेट है एक बास बी का मैं एक और रिलेशन दिखाता हूं इसका नाम है एक्स को वाई का और रिलेशन यह है मैं एक्स जो है को ओक इसे बड़ा हो चाहिए और बी समस्वांण चीए चलो कि आएगा वाई से नहीं में मृँन से नहीं मृँन से नहीं मैं वटाशीं सेनत्य लैसाइच्टी से नहीं इस इसमें यहर आहे है और लेंगा 315 419 349-335 नहीं पूर्वन आएगा यह यह तीन में उटनील धो कि इसमें किया सप्रडिस्थाई हो रही है लेशन क्या सवित है हो रहा है कि इंपूट पड़ाया ओपुट से एक्स बड़ाया वाइस इतना भी इनके बीश में क्रॉस बनेगा उसी इसके अंदर से ही अपना उसका है तो कहना इसे एक लेशन में लिखे हुए बहुत तारे रहते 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 चुते हुए उसका रिलेशन न सकते हैं एक लेशन माले यह सी है इसमें एक स्कॉमा वाई और एक्स प्लस वाई जो है तुप फाइव अनाची एक्जेक्ट फाइव और एक्स एपर उठाना है वाई बी में बताओ वाँ तो संप्राश नाची एक चार वी बनेगा बन पॉर वाला अच्छा टू नहीं बनता थ्री न आज वाई बता रहें वह तो वही बात हुगे न जितने सबसेट बनेंगे सबसेट बनेंगे तना ही नंबर ओफ रेशन आएगा वो प्रेयर तांस ने आ रहें किसमें से आरे और जोगी लोग आ रहें वो क्या है किसके हिस्थे है एक रॉस बी के रहा है एगिलेशन जिस नहीं बट वाही तो हमने कि यहां से रहे निकाला की नंबर ओफ रेशान इस एक रही तूट नंबर ओफ सबसेट ओफ एक्र जॉस्ट न अब नंबर ओफ सबसेट किसमाई लीजेए एक सैट है 1, 2, 3, 4 तो कितने इसके subset होंगे number of subset of subset A यह सवाल है तो देखो, 1 होगा 1 1 होगा 2 1 होगा 3 1 होगा 4 1 होगा 1, 2 1 होगा 1, 3 1 होगा 1, 4 1 होगा 2, 1 मतले है 2, 1 होगा 1, 2, same है 1 होगा 2 3 1 होगा 2, 4 1 होगा 3, 4 होगा अब दो तीन ती माले 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 4 होगा पिर आएगा 2, 3, 4 पिर आएगा 1, 2, 3, 4 खुदर पुरा खुदर और एक आएगा 5 आएगा 5 यहीबात होगी आपको 4 लोग घडे साथ ने आपको नंबर और सिलेक्शन होताना है नंबर और सिलेक्शन कितने हैं आप शेक्का सकते हो तो आप सबचेट कि लिए अब चारों चारों सब्सक्राइब कितना हुआ एक दो तीछा पाँचे साथ आटो दस यह आदर देख सब्सक्राइब 1 2 1 3 1 4 2 3 2 4 3 4 1 2 3 1 2 4 2 3 4 1 2 3 1 1 2 3 1 2 3 4 3 2 2 2 3 2 6药 2 2 2 4 1 1 select 12, 13, 14, 23, 4C2, 4C2 1, 6C2 1, 6C2 1, 6C2 1, 6C2 1, 6C2 1, 7, 4C3, 4C3, 4C2, 4C2 1, 2, 3, 1, 3, 1, 2, 4, एक रहे गाता कर दो अस्ट लेंग सब्सक्राइब कर लेए ms tra टीन सब्सक्राइब तो है कि थ All- yüz में स्थरिया पुर में से दो थे लिए लिए पूर से तीन सह ओ लिए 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 ले में लगी ये यही क्या बताता है इनी क्या पताता है हमें नमबनों सब्सेट तो के नाइसे कि अगर चार एलेमेंट थे तो तुकी पाउर फोर अपना प्ना स्रा था नंबर आफ सब्सेट इन कि पावर नंबर ऐलेमेंट इन तो नंबर उसे पनी इनलेमेंट बिंगी प्रॉस्टिंप ने लिए आए और इट के मुड्यक्लाइब हो वापे इसे कितना बना था पर पीसे बना था आपका वीज तो तुटी पावर ट्वैंटी जैने टूटी पावर ट्वैंटी नमबर उफ रिएशन बल सकते हैं एक्स वाइटू लेकर तेके उत्ना पर भी जाना प्रेशन जो है इसके बीच में एक्स और वाइट बीच में दूवेरियबल कांस उठाएंगे एक सेट इमेश उठाएंगे एक बीमेश उठाना है एक्स यूबी एलिमेंट होगा वो फ्रेंट पे आएगा उस पे कॉन डिपेंड है वाई वी इंपुट होगा उसी के में आउपुट आएगा अब यहीं चीज नंबर ऑफ रिलेशन में से एक रिलेशन जो होता है उसका नाम है फंक्शन हर रिलेशन की अपनी उपनी क्रेटेरिया है जैसे अब प्लेशन आगे पढ़ाओं वो जमने वो रिफ्लेक्सिव रिलेशन होता है कि दोनों इंपुट आउटबूर जो है तो स्यम होने चाहिए जेए अगर एक रिलेशन में 1-2 आ रहा है तो तुमें 2-1 भी आ रहे चाहिए उसटाइक क्यों टेपेंड़ें ने कैसा रिशन बनाया है विलेशन किसी प्रगासिया बना सकते हो जैसे आपको भी खेलना हो बैक्शन तो ऐसा कर लो तो प्यक्स को माई है और एक्स इस लेस्टेन इक्वेट वाइब अच्छी है वाई बढ़ा होना चाहिए एक से उधा प्यतने पहले नदर ही आएंगी इसी के अंदर ही पर पुछी क्या है मता रहा है नमबर फॉर प्रस्ट विकिन क्रीट इतने टाइम्स नमबर ऑफ यहां पर कुछ गाटन होता है और वन आप द वन आप द रिलेशन इस फॉंक्शन जो हम पढ़ेंगे अगली लेक्चर में जिसको मैं अपको लोड करूंगा अपनी चैनल पे जो था मैं लॉंच करने वाला और यह लेक्चर फ्री रहेगा आप यह तो यूटूब पे देख लें और इसी लेक्चर को मैं अपने चैनल पे भी अपने कॉर्स में अप्यूड करूंगा तो वहां जाके भी आप इसको देख सकते हैं और जैसा कि मैंने प्राइज भी रखा है वही प लॉंच में आता है यह रिलेशन क्या है सबसेट सेट क्या है तो आप पॉंच्छन में पराओंगा वह प्रीमियम में रहेगा तो आप वहां लाकर एक्सिस कर सकते हैं और वह बहुत जो भी रहेंगे उसमें से वह अच्छे लेवर के रहेंगे और आपका रिजर्ट तो गै कि मैं कैसा पराता हुँ आप पूर्दम समय में आई है चीजे बहतर है और आपको गदर में से कॉंटेक्ट करना है ति में अपना दे रखा हुआ है और आपके आप मुझे कॉल कर सकते हैं तो हम उसको पूरा पढ़ेंगे बताएदा है तो जे ये फॉर्मेट लिए तो ये मैं 12 वाले कोर्स में अफ्लोड हूंगा और 11 वाना कोर्स में मैंने बना रखा है तो इसमें मैंने टेको मैं 3 से स्टार्ट किया है मैंने चार-फांच लेक्चर फ्री और प्री में अनलॉक कर रखे प्री रखे वह आप देखें अगर आप उछ आल एक्सा सब्ग में प्रीमियम वाला है पैसे बनके वो फूर्स दू साल का जोएकर सकते हैं दू साल का फीज पच्छीस सो रुपए है मात्र पच्छीस वाल तक पढ़ाएं गया तो यही अच्छे पाल गराएं और अगर आपको बार्वी में अगर आपने एक साल में अगर आपको रिज़ित कर चाहिए मैंने अपने वेबसाइट पे लिज़ित को मैंने डाला हुगा जापने देखी हूं आप रिज़ित ऐसा आया है वहाँ पर मैं आपको बार्वी में पूरा 12 कवर करांगो उसके बार नूंबर दिसंबर में आपको ग्यार भी कंप्रिट कराकर आप अपना दूज